Hi everyone, welcome back to our channel only veg Rasoi. I hope you all are well. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ विंटर स्पेशल मिक्स आचार की रेसिपी। ये आचार बहुत ही ज़्यादा यमी होता है फ्रेंड, आप एक बार ये आचार बना के ज़रूर ट्राई करिए। I am sure आपको ये रेसिपी बहुत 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 पसंद आएगी। आप इस अचार को एक बार बना करके पाँच से छः महीने के लिए आराम से स्टोर करके रख सकते हैं। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट कर लेते हैं और देख लेते हैं कि ये मिक्स अचार बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए। इस टेस्टी से बनने वाले मिक्स अचार के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे गाजर लिया हुआ है जो नॉर्मल साइज़ का था, जिसे मैंने कट कर लिया है। साथ ही में दो मूली थी जिसके ऊपर के छिलके को निकाल करके उसे भी मैंने कट कर लिया है। तीन से चार नींबू थे, साथ ही में लगभग नौ से दस हरी मिर्च है और ये तीन से चार टुकड़ा था अदरक का, जिसे मैंने कट कर लिया। अब हमें क्या करना है कि इस सब्जियों को अच्छे से फैला करके और इसे लगभग आधे से एक घंटे के लिए हमें धूप में रख देना है ताकि इसमें जितना भी एक्स्ट्रा मॉइस्चर है वो बिल्कुल निकल जाए। फ्रेंड्स, आप इसके अलावा भी गोभी वगैरह सब्जियां भी ले सकते हैं। तो हम इसे रख देते हैं। तो कुल मैंने इसे आधे से एक घंटे के लिए रख लिया है धूप में और इसमें सारा मॉइस्चर निकल चुका है। तो हम अब अपने अचार को रेडी करने वाले हैं। इसलिए मैंने एक बोल में सारी सब्जियों को ऐड कर दिया। साथ ही मैं इसमें ऐड कर रही हूँ हल्दी पाउडर। तो मैंने यहाँ पे one and half table spoon add किया है हल्दी पाउडर। साथ ही मैं ऐड कर दूँगी थोड़ा सा, मैं इसमें ऐड कर रही हूँ पीला सरसों। तो छोटे वाले चम्मच से मैंने इसमें तीन से चार चम्मच पीला सरसों ऐड कर दिया है ये पाउडर, और बिल्कुल छोटी चम्मच से तीन चार चम्मच है। साथ ही मैं ऐड कर दे रही हूँ एक छोटी चम्मच सौंफ का पाउडर, एक छोटी चम्मच मैं इसमें ऐड कर दे रही हूँ मेथी का पाउडर। साथ ही मैं ऐड कर दूँगी जीरा पाउडर एक चम्मच, ज़रा सा मैं इसमें ऐड कर दे रही हूँ काली मिर्च पाउडर, थोड़ा सा मैं इसमें ऐड कर रही हूँ हींग और साथ ही मैं ऐड कर दूँगी कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। ये बहुत ज़्यादा तीखी नहीं होती है फ्रेंड, तो ये मैंने लगभग दो छोटी चम्मच ऐड किया है। साथ ही मैं इसमें ऐड कर दूँगी ये अजवाइन और साथ ही में थोड़ा सा मैं इसमें ऐड कर रही हूँ काला नमक, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और उसके बाद मैं इसमें ऐड कर दूँगी नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, क्योंकि हमने काला नमक भी ऐड किया, इसलिए आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक ऐड कर दें। उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे ऑयल। ऑयल डिपेंड करता है कि आपने किस क्वांटिटी में सब्जियां वगैरह ली हुई फ्रेंड, तो उस क्वांटिटी के अनुसार आप उसमें ऑयल ऐड कर दें। तो मैंने इतनी क्वांटिटी के लिए मैंने लगभग पाँच से छः बड़े चम्मच ऑयल का इस्तेमाल किया और इसे बिल्कुल अच्छे से मिला करके रेडी कर लिया है। और अब हमें क्या करना है, इसे किसी जार में डाल देना है और इसे जार में डाल करके फ्रेंड्स आप इसे ना दो से तीन दिन धूप में रख दें। उसके बाद हमारा अचार जो है बिल्कुल रेडी हो जाएगा खाने के लिए। आप इसे आराम से पाँच से छः महीने के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। I am sure friends आपको रेसिपी बहुत पसंद आई होगी। I hope आपको आपने ये रेसिपी को एंजॉय किया होगा और आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करेंगे। अगर रेसिपी पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही में जाने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल ओनली वेज रसोई को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 मेरे प्यारे दोस्तों हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलती रहे। I hope आपको रेसिपी बहुत पसंद आएगी। नेक्स्ट वीडियो आपको कौन सी रेसिपी की चाहिए आप वो भी हमें कमेंट्स में बता सकते हैं। Thank you so much for watching this video. मिलते हैं ऐसे ही किसी डिलीशियस और यमी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।